सिंगरावरी के NCL गोर्वी शेत्र के प्रभावित और विस्थापित आधा दर्जन लोग अपने खिलाफ दर्ज मामले को हटाने के लिए कॉंग्रेसी नेता भासकर मिश्रा के साथ पुलिस अधिक्षक से मिलने पहुचे विस्थापित लोगों ने पुलिस अधिक्षक को बताया कि रोजगार मागने के दौरान NCL गोर्वी शेत्र में ओवर बर्डन का कार कर रही नील कंट कंपनी ने उन लोगों के खिलाफ देश पूरवक एक तरफा मामला दर्ज किया है विस्थापित उनने कहा कि हम लोगों ने नील कंट कंपनी के करमचारों के ऊपर बत्सलूकी और मारपीट करने का मामला दर्ज कराने के लिए आवे दिन दिया था लेकिन उनके खिलाफ कोई कारवाई ने हुई और हम पर ही मामला दर्ज कर लिया गया गोर्वी छेटर के कुछ गुस्ताओध मेरे पास आयते और इनका यह कहना था कि पूरू में इंके द्वारांधुन किया गया है इनके पक्ष को नहीं सुना गया है जो कमपनी का मेंजमेंट इसकी शिचायत के कारवाई की इनके जो भी विशह है जो भी आविदम दिया है उसको पक्षता से देखिए जो भी समचित विद्बल गया है यह मामला गुर्भी वीबलाग के विस्थापितों का है और यह जो ग् पुलिस ने गहर जरूरी तरह गर जरूरी तरीके से मुकदमा कायम कर दिया है यह लोग वहांके विस्थापित और प्रभावित जिनको वहां जिनका पूर्णतल हक बनता है कि वहां के जोबी कंपनीया आती है या इंसल में रुज़गार इनको दिया ले क्योंकि यह लोग प्रवादियों निवादियों प्रवादियों गाउं से शेहरों तर व्यापार से उद्योगों तर राजडीती से उटमीती तर दकन्यूज आपके हत्र आप देख रहे हैं तकन्यूज